हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका अपने YouTube channel P G excellence classes में। सो यार आज का टॉपिक होने वाला है trigonometry. इससे पहले हमने चार चैप्टर ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुके हैं सारी एक्सरसाइज के सॉल्यूशन के साथ। लिंक यार वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिस जो भी न्यू है ना चैनल से, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और सारे लेक्चर्स के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक एक चैप्टर की लिंक है, एक एक एक्सरसाइज की लिंक है, ठीक है। उसको आप अच्छे से देखना। चैनल पसंद आए तो शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। उन्हें बताना कि यहाँ पे सॉल्यूशंस, कॉन्सेप्ट सब कुछ मिलेगा आप लोगों को। तो चार चैप्टर कंप्लीट होने के बाद पांचवा चैप्टर हमारा है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, जो कि उसमें हम पढ़ेंगे कि trigonometry के यूज़ कहाँ पे होते हैं और कुछ एंगल्स जो होते हैं वो कैसे यूज़ हमें करने हैं, साइड्स और एंगल का रिलेशनशिप पढ़ना है हमें बेसिकली। तो यार आइए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
आइए स्टार्ट करते हैं trigonometry, ठीक है। तो trigonometry में आज का एजेंडा क्या रहेगा, trigonometry वाई क्यों होती है और क्या होती है, trigonometry ratios, complementary angles and questions, ठीक है। सबसे पहले जानते हैं trigonometry है क्या। It's a branch of science, okay, it's a branch of science that deals with sides and angles, okay. अब हमें साइड्स और एंगल्स के बीच का रिलेशनशिप पढ़ना है यहाँ पे, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले trigonometry है, ये अपना दो वर्ड से बना है, ट्रिगोन और मेट्री। ये वर्ड ग्रीक वर्ड है, okay, it's a Greek word. तो ट्रिगोन मतलब थ्री साइड्स और मेट्री मतलब मेजर। आप समझ गए होंगे कि हमें थ्री साइड्स का मेजरमेंट यहाँ पे करना है, उनके रेशियो से हो सकता है, उनकी साइड से हो सकता है, उनके एंगल से हो सकता है, ठीक है। तो मैं बताता हूँ अब आगे। ये तो अपना इंट्रो हो गया छोटा सा कि trigonometry होते क्या। तो अब इसको यूज कहाँ पे करते हैं, देखो ये साइड्स निकालने के लिए तो इसको यूज करते ही है, ठीक है। लेकिन यार इसका रियल यूज क्या है, रियल यूज ये है, फॉर एग्जाम्पल एक ट्रेवलर है, ठीक है, इसका नाम है बॉब। ये ट्रेवलर है, इसको माउंटेन पे ट्रैकिंग करनी है और ये जानना चाहता है कि इस माउंटेन का हाइट कितनी है। तो क्या करेगा, तो अपने जो ट्रिग्नोमेट्रिक है, trigonometry है, ये अपने एप्लीकेशन देती है इस डिस्टेंस और हाइट को मेजर करने की। तो आसानी से इस हाइट का हम पता लगा सकते हैं, ठीक है। ग्राउंड लेवल से ये मान लो हमें पता है कितना है, ये तो आसान है निकालना। मान लो ये टेन मीटर है, ठीक है, तो हम इसको आसानी से पता लगा सकते हैं with the help of an angle theta, ठीक है। ये यहाँ से इसको देख रहा है ऊंचाई को, तो इस एंगल को कहते हैं एलिवेशन, ठीक है, इस एंगल को कहते हैं एलिवेशन। तो ये एलिवेशन ही ऊपर को देख रहा है कि इससे पता चलेगा कि trigonometry जो रेशियो है थीटा अगर हम लेते हैं, मैं बताऊंगा थीटा भी एक ग्रीक साइन है जो कि एट्थ लेटर है ग्रीक में, ठीक है। तो ये भी एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम का क्वेश्चन है कि थीटा कौन सा लेटर, थीटा एट्थ लेटर है, आया नहीं है यार, आ सकता है कभी भी, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन है आपका, हम डिस्टेंस और हाइट के लिए इसे यूज करते हैं trigonometry को। आइए क्वेश्चन पे चलते हैं। अब आता है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। अब हम पढ़ेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, ठीक है। रेशियो क्या, ये जो हम trigonometry है इसमें हम डील करेंगे ओनली राइट एंगल ट्रायंगल से, means one angle stood at ninety degree, A B C, angle B ninety degree, angle A and angle C is are acute angles, ठीक है। ये दोनों एक्यूट होंगे क्योंकि एंगल सम प्रॉपर्टी एक सौ अस्सी डिग्री होती है और ये नाइन्टी होगा तो ऑब्वियस है ये दोनों एक्यूट होंगे। तो हमें यही पता करना है। मान लो ये सी एंगल के अपोजिट सी साइड है, बी एंगल के अपोजिट बी साइड है, ए एंगल के अपोजिट ए साइड। तो अब हमें ना रेशियोज में क्या होता है कि इनके रेशियो साइड्स के रेशियो निकालने होते हैं। तो इसके जैसे ए बाई बी निकाल दिया मैंने, बी बाई सी निकाल दिया, सी बाई डी निकाल दिया। लेकिन ट्रिग्नोमेट्रिक में कुछ स्टैंडर्ड है इसके निकालने के जो मैं बताता हूँ। सबसे पहले आता है साइन थीटा, ठीक है। साइन थीटा क्या होता है? Perpendicular by hypotenuse. अब देखो मैंने अगर एंगल सी को थीटा लिया तो मेरा परपेंडिकुलर ये हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा? Perpendicular. Side opposite to theta is perpendicular, side opposite to right angle is hypotenuse, side opposite adjacent to theta is base, ठीक है। तो थीटा के अपोजिट जो होगा वो परपेंडिकुलर होगा, थीटा के एडजेसेंट होगा वो बेस होगा, और जो राइट एंगल के सामने वाला होगा हमेशा नाइन्टी डिग्री होगा राइट एंगल, ठीक है। तो साइन थीटा क्या होता है? Perpendicular by hypotenuse. Cos theta होता है base by hypotenuse. Tan theta होता है परपेंडिकुलर बाय बेस। ये हमारे कन्वेंशन है trigonometry के, sine cos tan, cot secant cosecant, ठीक है। तो कॉट क्या होगा? टेन का उल्टा। सेक क्या होगा? कॉस का उल्टा। कॉसेक क्या होगा? साइन का उल्टा।
Cot क्या हो जाएगा वन बाई टेन, मैंने बोला ना अभी रेसिप्रोकल होगा, ये हो जाएगा वन बाई कॉस, ये हो जाएगा वन बाई साइन, ठीक है। तो यहाँ से कुछ फॉर्मूले भी पता चल गए आपको। तो साइन थीटा किस चीज का रेशियो है, A B by A C का रेशियो है, ठीक है। तो अभी तक हमने इतना पढ़ा कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या होते हैं। रेशियोज क्या होते हैं, साइड्स का रेशियो। ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या होते हैं, एंगल, जो ट्राइंगल की साइड्स है उनके रेशियोज। नेक्स्ट पे आते हैं, आपको एंगल सम प्रॉपर्टी पता है। Angle sum property of triangle क्या होता है, angle A plus angle B plus angle C equal to one eighty degree. Let suppose हमने एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लिया, angle B at ninety degree है, ठीक है। तो अब हम क्या कर सकते, लिख सकते हैं इसको, angle A plus ninety degree plus angle C equal to one eighty degree, ठीक है। तो अपन लोगों ने क्या किया, angle A plus angle C equal to one eighty minus ninety, तो ये हो गया नाइन्टी। तो angle A plus angle C मिला के नाइन्टी डिग्री होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वन एंगल ऑलरेडी नाइन्टी है। तो इससे हमें क्या पता चलता है, these implies angle A and angle C are acute angles, ठीक है। एक्यूट एंगल क्या होते हैं, जो नाइन्टी से कम होते हैं, तो दोनों को मिला के जब नाइन्टी हो रहा है तो ऑब्वियस है कि दोनों एंगल एक्यूट हैं, ठीक है। तो अब मैं बताता हूँ मैंने क्यों प्रूफ करवाया है। कुछ हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक कॉम्प्लीमेंट्री आइडेंटिटीज बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले अपना आता है cos ninety minus theta equal to sine theta, ठीक है। तो ये होता है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, मतलब cos ninety minus theta sine theta के इक्वल होता है। आप पूछोगे कैसे, तो आइए एक ग्राफ लेते हैं। इस पर मैंने एक राइट ट्रायंगल बनाया, ये नाइन्टी डिग्री है, ये भी पूरा नाइन्टी डिग्री है, ठीक है। मैंने इस पर एक लाइन ड्रॉ कर दी। Let suppose ये y है, let suppose ये x है, दोनों साइड इक्वल होंगी, ठीक है, ये भी और ये भी, क्योंकि ये ट्रायंगल रेक्टेंगल बन रहा है। तो यहाँ पे देखो आप, अगर मैं इस एंगल को थीटा लेता हूँ तो ये वाला कितना हो जाएगा, नाइन्टी माइनस थीटा। इसको करते हैं हम सॉल्व। देखो साइन थीटा क्या है, साइन थीटा क्या हो जाएगा यहाँ से, इसको मान लो ओ ए बी सी, तो यहाँ से साइन थीटा हो जाएगा perpendicular by hypotenuse, perpendicular y है, हाइपोटेनस ओ बी है। अब कॉस नाइन्टी माइनस थीटा निकाल लो, कॉस नाइन्टी माइनस थीटा कितना है, cos ninety minus theta बेस क्या है y, hypotenuse ये है ना, इसके बेस ये होगा y by O B, तो आ गया ना ये y by O B दोनों y by O B y, तो ये प्रूव हो गया ना इससे, तो इसीलिए ये आइडेंटिटीज हैं कुछ। तो इसकी और आइडेंटिटीज बताता हूं मैं। सेकंड है sine ninety minus theta equal to cos theta. Third ऐसी आ जाएगा tan ninety minus theta equal to cot theta, cot ninety minus theta equal to tan theta, sec ninety minus theta equal to cosec theta, cosec ninety minus theta equal to sec theta. ठीक है, तो ये हो गया अपना। तो इससे क्या हुआ, अब देखो यहाँ पे किसी में माइनस नहीं है, क्यों? क्योंकि अपने जो क्वाड्रेंट होते हैं चार, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में बताया था। तो अब trigonometry के टर्म में एक चीज बताता हूँ, यहाँ पे सारे रेशियोज पॉजिटिव होते हैं, यहाँ पे साइन पॉजिटिव होता है थर्ड क्वाड्रेंट में, टेन पॉजिटिव होता है, यहाँ पे कॉस पॉजिटिव होता है, बट अपने को बस इससे डील करना है फर्स्ट क्वाड्रेंट से, तो यहाँ पे सारे पॉजिटिव होते हैं इसलिए ये सब पॉजिटिव आया है। ठीक है, चलिए एक इंपॉर्टेंट चीज बताता हूँ, नोट कर लेना इसे बिल्कुल। ठीक है, ये नोट है, साइन थीटा, साइन और थीटा, ये राइट वे है या ये राइट वे है? हाँ जी, ये बिल्कुल राइट वे है, गलत है, क्योंकि इन दोनों का अलग अलग कोई मतलब नहीं होता। साइन थीटा का मतलब है साइन ऑफ एंगल थीटा, ठीक है, दिक्कत ना हो, पढ़ने में आसानी हो, इसलिए इसको साइन थीटा लिखा जाता है। ऐसे ही कॉस थीटा, टेन थीटा, ठीक है, इसको बोलते हैं टेंजेंट ऑफ थीटा, इसे बोलते हैं कॉसिकेंट ऑफ थीटा। ठीक है, तो साइन थीटा अपने आप में ही कंप्लीट है, साइन और थीटा कभी भी अलग अलग कंप्लीट नहीं हो सकता, ये रॉन्ग है। ठीक है, नेक्स्ट अपन आते हैं, अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा आइडेंटिटीज का। अब कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हैं। First, sine square theta plus cos square theta equal to one, ठीक है, ये होता है। इससे और फॉर्मूला निकल सकते हैं हमारे, sine square theta equal to one minus cos square theta. ठीक है, अब यहाँ से एक और फॉर्मूला निकलता है, cos square theta equal to one minus sine square theta. ठीक है, ये तीन फॉर्मूले बन गए इससे। सेकंड है हमारा Sec square theta minus tan square theta equal to one. तो इससे भी और फॉर्मूले बन जाएंगे, secant square theta equal to one plus tan square theta. बस इसको इधर ले आया, एक और फॉर्मूला बन सकता है tan square theta equal to secant square theta minus one. ठीक है, ये दो फॉर्मूले बन गए आप लोगों के। नेक्स्ट हम आते हैं थर्ड फॉर्मूले पे। नेक्स्ट फॉर्मूले पे आते हैं अपने, वो है cosec square theta minus cot square theta equal to one. तो कॉसेक स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा अपना one plus cot square theta, और कॉट स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा cosecant square theta minus one. तो यहाँ से भी तीन फॉर्मूले बन गए, तो मतलब तीन फॉर्मूले से नौ फॉर्मूले हमने भी याद कर लिए। ठीक है, आइए अब अपने एक्सरसाइज पे चलते हैं जरा। एक्सरसाइज एट पॉइंट वन। तो एक्सरसाइज एट पॉइंट वन का हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं, जहां पे हमें दिया एक right angle triangle A B C और हमसे पूछा है sine A, cos A, sine C और कॉस सी। अब देखो यहाँ ए पूछा है या सी पूछा है, तो जैसे ही थीटा चेंज होगा, जिस एंगल पे थीटा निकालने की बात होगी वैसे ही साइड्स के रेशियोज भी चेंज हो जाएंगे। मैं इस क्वेश्चन के माध्यम से आपको बताऊंगा। तो देखो ये अपना क्वेश्चन है ए बी सी। तो सबसे पहले हमें यहाँ क्या करना है, पाइथागोरस थ्योरम यूज कर लेनी है। ठीक है, क्यों? क्योंकि अपने को दो साइड पता है और तीन साइड पता होनी चाहिए कोई भी आपका रेशियो निकालने के लिए, साइन कॉस या टेन कॉट सेकेंट कॉसेकेंट। ठीक है, तो मैंने पाइथागोरस थ्योरम लगाया, A C square equal to B C square plus A B square. मैंने इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर ले लिया इक्वल टू इसका स्क्वायर, क्यों? Hypotenuse square equal to base square plus perpendicular square. तो सेवन का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर फाइव सेवेंटी सिक्स। ठीक है, दोनों को ऐड कर दो सिक्स ट्वेंटी फाइव। तो अपने को पता है सिक्स ट्वेंटी फाइव तो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर होता है, मतलब इसको मैंने ऐसे करा सिक्स ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो अपने को एसी मिल गया twenty five, A C twenty five, B C seven, A B twenty four. ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ट्वेंटी फाइव। तो अब देखो साइन ए क्या होगा, अब ये है एंगल थीटा, साइन क्या होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा सामने वाला एंगल थीटा के सेवन, हाइपोटेनस क्या हो जाएगा राइट एंगल के सामने वाला ट्वेंटी फाइव। ऐसे ही कॉस ए निकालते हैं, कॉस क्या ए क्या होता है बेस बाय हाइपोटेनस, बेस कितना है ट्वेंटी फोर, हाइपोटेनस ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब आता है थोड़ा सा ट्रिक। सेकंड पार्ट जो हमने बोला है वो हमसे बोला है साइन सी निकालो। साइन क्या होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस। अब मेरा थीटा ये है, अब ये थीटा नहीं है, अब परपेंडिकुलर क्या होगा थीटा के सामने वाला, मतलब ये अपोजिट ट्वेंटी फोर और हाइपोटेनस परपेंडिकुलर के सामने वाला पच्चीस। और अपना पूछा है कॉस सी, कॉस सी क्या होता है बेस बाय हाइपोटेनस, बेस कितना है इसके साथ वाला बेस हो जाएगा सेवन, हाइपोटेनस ट्वेंटी फाइव। तो आपने देखा जैसे जैसे एंगल चेंज हुआ, एंगल थीटा चेंज हुआ, वैसे ही इसकी रेशियो भी चेंज हो गई, ठीक है। अब आपके पास तीनों साइड है, आप कोई भी sine, cos, tan, cot, secant, cosecant कुछ भी निकाल सकते हो, ठीक है। तो अपने को तीन साइड पता होनी चाहिए या फिर दो साइड पता होगी, हम पाइथागोरस थ्योरम से निकाल लेंगे। क्यों? क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है एनसीईआरटी का question number six eight point one का। इसमें बोला है कि एंगल ए और एंगल बी दो एक्यूट एंगल्स हैं, ठीक है, और अपने एक ट्रायंगल बना लिया अपन ने, ठीक है। एंगल ए और एंगल बी एक्यूट है, cos A equal to cos B दिया हुआ है, मतलब जो कॉस ए होगा वो कॉस बी के इक्वल होगा। तो हमें प्रूव करना है कि एंगल ए भी एंगल बी के इक्वल होगा। तो अब हम शुरू करते हैं, हमें जो चीज़ दी है उससे शुरू करते हैं, गिवन है ना, तो कॉस ए निकालो। कॉस ए क्या होता है, पहले ये थीटा हो जाएगा, कॉस ए हो जाएगा B C, sorry cos A क्या होगा, जब ये थीटा होगा तो ये हो जाएगा बेस, तो हो जाएगा A C divide by hypotenuse A B. अब कॉस बी, अब ये थीटा है तो साम इधर वाला बी सी, ठीक है, और हाइपोटेनस ए बी, समझ रहे हो ना। जब थीटा ये है तो बेस ये हो गया, जब थीटा ये है तो बेस ये हो गया, ठीक है, और हाइपोटेनस तो सेम है अपना, और हमें परपेंडिकुलर से कोई मतलब नहीं है क्योंकि अभी हमें कॉस पूछा है, तो cos A equal to cos B पूछा है, तो क्या हो जाएगा ए बी से ए बी कैंसिल। अब हमारे पास बचा A C equal to B C. A C क्या है, ये है। अब ए सी के अपोजिट एंगल कौन सा है, एंगल बी। बी सी के अपोजिट एंगल कौन सा है, एंगल ए। अब मैंने ये क्यों लिख दिया, ये तो आया प्रूफ होके, लेकिन ये क्यों लिखा, आपको पता है angle opposite to equal sides are also equal, मतलब इक्वल साइड्स के अपोजिट जो एंगल होते हैं वो भी आपस में इक्वल होते हैं, ठीक है। ये थ्योरम है, angle opposite to equal sides are equal, इसीलिए हमने ये प्रूव कर दिया, ठीक है, कि एंगल ए और एंगल बी इक्वल है। क्या करा, cos A cos B equal दिया है तो कॉस ए निकाल लिया A C by A B, तो कॉस बी निकाल लिया B C by A B, दोनों में A B A B cancel हो रहा है, सेम है, तो A C equal to B C, तो side opposite to equal angle opposite to equal sides are equal, तो ये हमने करा आज, ठीक है। तो यार ऐसे ही टाइप के क्वेश्चन है, जैसे ट्रायंगल दे देंगे सेवन फाइव, ठीक है, ए बी सी, और आपसे पूछेंगे कि सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकालो, तो क्या करना है, सिंपल पाइथागोरस थ्योरम लगानी है, ये वाली साइड निकालनी है। मान लो इस साइड एक्स आ गई, कुछ भी आ गई, ठीक है, तो तीनों साइड है, तो अब साइन आपको पता है परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस होता है, बेस बाई हाइपोटेनस, ठीक है।
साइन कॉस टेन, ठीक है, कॉट सिकेंट कॉसिकेंट। आज हमने बस ये पढ़ा, कुछ आइडेंटिटीज पढ़ी, sine square theta plus cos square theta equal to one, और आपका cosecant square theta minus cot square theta equal to one, secant square theta minus tan square theta equal to one. इनसे मैंने नौ फॉर्मूले बनाए, आपको होप सो आप याद कर लेंगे उन्हें अच्छे से, या हो भी गए होंगे यार अभी तक। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा टेबल, जो आपकी एक टेबल होती है trigonometric table zero, thirty, forty five, sixty, ninety, इसे बिल्कुल याद कैसे कर लेना है, बिल्कुल कभी नहीं भूलोगे, ऐसे ट्रिक बताऊंगा, ठीक है। तो stay tuned to this channel, watch it, like it, subscribe it and thank you for your valuable time. Have a good day.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.